केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया इन दिनों एमपी की राजनीति में खासे सक्रिय देखे जा रहे हैं। इसी के साथ उनकी मेल मुलाकातों का दौर भी चल रहा है। इन मुलाकातों के पीछे क्या कोई सियासी कहानी छुपी है? इसका जवाब प्रदेश के पंचायत मंत्री महेंद्र सिंह सिसोदिया ने दिया। MP news editor Mahendra Singh के साथ एक्सक्लूसिव बातचीत में मंत्री सिसोदिया ने दिया ये बेबाक बयान। देखिए ये खास बातचीत।
मध्य प्रदेश में जिला पंचायत और जनपद में भारतीय जनता पार्टी का कमल भी खिला है और प्रदेश के बावन जिलों में लगातार बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी ने अपनी जीत दर्ज कराई है। ऐसे में हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं प्रदेश के पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री श्री महेंद्र सिंह सिसोदिया। आइए बातचीत करते हैं। सर, सबसे पहले तो पंचायत में आपकी मेहनत रंग लाई और ग्रास रूट लेवल पर आपने पार्टी को मजबूती प्रदान की, किस तरह से ये एक आत्मविश्वास बढ़ाने वाली जीत रही?
देखिए, ये सारी जीत जो है हमारे मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह जी की रीति और नीति की जीत है और जो विगत दो वर्षों से वो लगातार ग्रामीण क्षेत्र में काम कर रहे हैं, लगातार समीक्षाएं कर रहे हैं, हर योजनाओं को खुद मॉनिटर कर रहे हैं और हम निश्चित रूप से टीम का एक हिस्सा होने के नाते हम लोग भी लगे हुए हैं। तो ये हमारे लिए बहुत गौरव की बात है कि पूरे मध्य प्रदेश भर में, चाहे वो पंचायतें हों, चाहे जनपद हों, चाहे जिला पंचायत हो, सब जगह भारतीय जनता पार्टी का परचम फहरा है।
आने वाली सत्रह सितंबर को जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं, किस तरह से उनका स्वागत होने वाला
इससे बड़े प्रसन्नता की और गौरव की बात हमारे लिए नहीं हो सकती है कि माननीय प्रधानमंत्री जी अपना जन्मदिन मनाने मध्य प्रदेश आ रहे हैं। और दूसरा, मेरे लिए ये व्यक्तिगत रूप से मेरे विभाग के लिए भी गौरव की बात है कि एसएचजी के प्रोग्राम को उन्होंने मान्यता दी है और विधिवत ऑफिशियल प्रोग्राम एसएचजी का वो करने वाले हैं। उसके लिए आज मैंने मीटिंग बुलाई थी, सभी विभाग के कर्मचारियों की समीक्षा मीटिंग ली, हमारे प्रमुख सचिव भी मौजूद थे और हमें उम्मीद है कि ये कार्यक्रम ऐतिहासिक होगा माननीय मोदी जी का।
है? आने वाले दिनों में तबादलों पर से भी रोक हट गई है, तो ऐसे में क्या माना जाए एक बड़ी प्रशासनिक सर्जरी जो कि ग्रास रूट लेवल पर होना बाकी थी वो हो जाएगी, आपको लगता है?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी का बहुत स्पष्ट है कि ट्रांसफर्स वही होने चाहिए जिन जो बहुत अत्यंत आवश्यक हो। जनरल ट्रांसफर्स को प्रोत्साहन नहीं देना चाहिए। ऐसा मेरा व्यक्तिगत भी मत है, पार्टी का भी मत है। जो इम्पोर्टेंट है उनको ही हम लेंगे और अभी भी लेते हैं, अभी कोऑर्डिनेशन के माध्यम से लेते हैं और उस समय मंत्री लोगों का अधिकार हो जाएगा कि वो भी कर सकते हैं।
पिछले दिनों हमने देखा कि गरीब के आवास को लेकर उसका सपना पूरा करने के लिए आपके विभाग ने बहुत मेहनत की। आने वाले दिनों में क्या महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट्स हैं जो कि पंचायत विभाग, ग्रामीण विकास विभाग जो है जिसको अमली जामा क्रियान्वयन करने वाला है?
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जी का सबसे बड़ा जो क्रांतिकारी अगर कोई प्रोजेक्ट है तो वो प्रधानमंत्री आवास योजना ही है, क्योंकि गरीब का एक सपना होता है और वो होता है कि मेरा खुद का मकान हो, और जब वो मकान बन के तैयार होता है और उसमें जाके रहने लगता है तो मोदी जी उसके लिए भगवान स्वरूप होते हैं। तो आज पूरे देश भर में करोड़ों मकान जो बन रहे हैं वो माननीय मोदी जी के पूरे आशीर्वाद से बन रहे हैं और आने वाले समय में भी जो बचे हैं वो भी निरंतरता के साथ हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि उनके मकानों को भी बनाया जाए। तो ये एक बहुत ही महती योजना है और मैं, मेरे पास शब्द नहीं है माननीय मोदी जी के लिए कि किस मुंह से किस शब्द से मैं उनका धन्यवाद दूं गरीब की तरफ से।
एक आखिर में राजनीतिक सवाल, इन दिनों मेल मुलाकात बहुत हो रही हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी जो कि केंद्र में मंत्री हैं वो मिल रहे हैं, बीजेपी के बड़े नेताओं के बीच में लगातार मेल मुलाकात है, क्या ये केवल सामान्य पारिवारिक मुलाकात है या इसके पीछे कोई सियासी कहानी छुपी है?
मैं नहीं समझता कि, कि कोई सियासी कहानी इसके पीछे छुपी है। ये एक कोइंसिडेंस है कि सब एक दूसरे से मिलते हैं। भारतीय जनता पार्टी में हर माह हमारी कार्य समिति की मीटिंग होती है। भारतीय जनता पार्टी में भी नीचे के कार्यकर्ता से लेके ऊपर तक नेताओं का आदान प्रदान, संवाद ये बना रहता है और एक अच्छी परिपाटी के रूप में पार्टी संगठन कार्य कर रहा है।
हमसे बातचीत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो पंचायत मंत्री महेंद्र सिंह सिसोदिया अपने तल्ख तेवरों के लिए भी जाने जाते हैं, ऑन द स्पॉट फैसला लेते हैं। शायद यही वजह है कि ग्रामीण विकास का सपना जो कि देश के दिल में यानी कि मध्य प्रदेश में देखा जा रहा है, उसको साकार करने के लिए वो कदम आगे बढ़ा रहे हैं और आने वाली सत्रह सितंबर की तारीख को उन्हीं के विभाग के बड़े कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की दस्तक भी दिखाई देगी। फिलहाल राजधानी भोपाल से वीडियो जर्नलिस्ट अरुण यादव के साथ महेंद्र सिंह, MP news Bhopal.